हेलो ब्यूटीफुल फ्रेंड्स, आज मैं आपको बहुत ही delicious, बहुत यम्मी भारत की ट्रेडिशनल chutney बताने जा रही हूँ कि किस तरह से आप इसे आसानी से बना सकते हो। तो यहाँ पर मैंने तीन टमाटर ले लिए हैं, बड़े-बड़े और लाल-लाल टमाटर होने चाहिए आपके, लाल होंगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है chutney. और आप इसे डायरेक्ट गैस पर भून सकते हो। धीमी आंच में हमें टमाटरों को भूनना है और आप किसी चिमटे की या फिर किसी नाइफ़ की सहायता से टमाटरों को भून सकते हो। इससे क्या होगा कि इसकी, इसका जो छिलका होता है वो आसानी से निकल जाता है और टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो जाते हैं अंदर से और इनकी स्मेल भी बहुत अच्छी आती है। और यहाँ पर मेरे, मैंने सारे टमाटर भून लिए हैं ताकि अभी इन्हें हमें छीलने में आसानी होगी और मैं इनका पूरा छिलका निकाल लूँगी। तो अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगती है, आप chutney घर में बनाकर ज़रूर देखिएगा, बहुत आसान है और बहुत टेस्टी लगती है ये। तो अगर आपको टिप्स अच्छी, वीडियो अच्छी लगती है और मेरी रेसिपी <laughs> अच्छी लगती है तो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा और मेरी वीडियो में क्या-क्या कमियां हैं वो भी मुझे बता दीजिएगा। मेरी वीडियो में और मेरी रेसिपी में जो भी कमी है आप मुझे बता सकते हो कमेंट कर कर। और यहाँ पर हमें टमाटरों को छोटे-छोटे पीसेस में काट लेना है। छोटे अगर आपसे नहीं कटते हैं तो बड़े भी काट सकते हो, क्योंकि काटने में थोड़ा दिक्कत आती है, टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो जाते हैं। तो अगर आपको वीडियो थोड़ी भी पसंद आती है, ज़्यादा अच्छी लगती है तो अपने फैमिली, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा मेरी वीडियो को। और टमाटर जब हमारे कट जाते हैं तो हम इन्हें चम्मच की सहायता से मैश कर सकते हैं। टमाटर अगर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हों तो वो चम्मच से ही मैश हो जाते हैं, लेकिन अगर आपके चम्मच से मैश नहीं हो रहे हैं तो हम थोड़ा सा मिक्सी में डालकर घुमा लेंगे। तो यहाँ पर मेरे चम्मच से मैश नहीं हुए थे तो मैंने हल्का सा मिक्सी में डाला और ज़्यादा नहीं चलाना है, बस ऑन ऑफ करना है मिक्सी को। हल्के हल्के से मैश हो जाएंगे। और यहाँ पर मैंने इनको हल्का सा मैश कर लिया है। और यहाँ पर मैंने 10-12 लहसुन की गोलियाँ ले ली है और 5-6 हरी मिर्च ली है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा ज़्यादा तीखा कर सकते हो, मैंने ज़्यादा नहीं किया है। और इन्हें भी हमें ज़्यादा नहीं पीसना है, बस हल्का सा मोटा मोटा क्रश करना है और टमाटरों के अंदर मिक्स कर लेंगे इन्हें। और यहाँ पर मैंने एक बड़ा प्याज काट लिया है बारीक, वो भी हम टमाटर के अंदर मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद मैंने रो मैंगो लिया है, बहुत हल्का सा खट्टा टेस्ट देने के लिए। आपको जितना खट्टा पसंद हो आप उतना ले सकते हो। मैंने यहाँ पे आधा ही डाला है फ़िलहाल।
और ये भी हम मिक्स कर लेंगे और एक पैन गरम कर लेंगे, उसमें एक चम्मच सरसों का तेल डाल देंगे। ट्रेडिशनल रेसिपी है तो ज़ाहिर सी बात है सरसों का तेल ही यूज़ करना है, उसका टेस्ट अलग ही आता है। इसके अंदर हमने राई डाल दी है और राई हमारी भुनने के बाद मैंने करी पत्ता डाल दिया है। अगर आपके पास करी लीव्स फ्रेश हैं तो आप फ्रेश डालिएगा तो बहुत अच्छी रहती हैं। गैस मैंने अभी ऑन कर दी है क्योंकि मैंने बीच में बंद कर दी थी। अब हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप पसंद नहीं करते हैं तो मत डालिएगा। अब इसके अंदर हम chutney डाल देंगे और chutney के बाद हमें इसमें नमक डाल देना है अपने स्वाद के अकॉर्डिंग, जितना भी आप खाना पसंद करते हो, और मिक्स कर देंगे। chutney हमारी बिल्कुल रेडी है और अगर बिल्कुल आपको बहुत पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you, bye bye.